दोस्तों NTPC का जो स्पेशल क्लास का सीरीज चल रहा है रीजनिंग का, आज पंद्रहवां क्लास देखने वाले हैं, जिसमें कि हम दिशा परिक्षण का ही एक एक भाग इसका पहले बना चुका हूं। यदि वो आपने नहीं देखा देख लीजिएगा। आज दूसरा भाग है Direction Test का ही। तो दोस्तों शुरू से अंत तक बने रहेगा ताकि आपको अच्छे समझ में आए। और यदि इस चैनल में आप पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन क्लिक कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा उसका आपको डायरेक्ट नोटिफिकेशन मिलेगा। अब दोस्तों पहला क्वेश्चन है, देखिए क्या बोला गया। पहले तो आप क्या करिए, इस क्वेश्चन को क्या करिए, वीडियो को पॉज करके खुद से करने की कोशिश करिए। क्या बोला गया है, एक व्यक्ति सामने की ओर 10 मीटर चलता है। अब देखिए यहाँ पे क्या पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण कुछ भी नहीं बोला है, सामने का ओर चल रहा है, मतलब कुछ भी मान लीजिए, मान लीजिए यहाँ कोई व्यक्ति है इस पॉइंट पे, तो सामने की ओर हम मान लेते हैं कि इधर जा रहा है, इधर, तो सामने की ओर 10 मीटर चलता है, तो हम मानते हैं यहाँ 10 मीटर। ए बिंदु से बी बिंदु तक गया, बी बिंदु तक कितनी दूरी है, 10 मीटर की दूरी है। आगे क्या बोलता है, उसके बाद वह 10 मीटर दाईं ओर चलता है। इसके पहले जो पार्ट में दोस्तों हमने डिस्कस किया उसमें सारे जो क्वेश्चन थे वो क्या था, जो क्वेश्चन था वो कोण पर आधारित था, ठीक है, जो हमारा ये था ये कोण पर आधारित था। बट आज क्या देखेंगे हम, कुछ दूरी चलते हैं उसके बाद दाएं बाएं मुड़ते हैं। तो आपको इसका थोड़ा सा बेसिक समझा देता हूँ, दाएं बाएं आपको कैसे डिसाइड करना है, आपको इसी में कंफ्यूजन होगा। आप मान लीजिए इस पॉइंट पे है, ठीक है, इस पॉइंट पे है, आप इधर जा रहे हैं, ये क्या है ईस्ट, यहाँ क्या है वेस्ट, यहाँ क्या है नॉर्थ और यहाँ साउथ। ये हमने लास्ट वीडियो में सीखा है। तो यहाँ पूरब है, ये पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। अब पूरब की ओर कोई व्यक्ति यदि मान लीजिए जा रहा है, आपको यहाँ से क्या बोला जाए, दायां और बायां मुड़ा जाए, तो आप क्या करिए, देखिए यहाँ से गया इधर साइड, आप मान लीजिए आप यहाँ क्या कर दीजिए, लेट जाइए। आपको ऐसे एज्यूम करना है कि यहाँ पे क्या हो गया, लेट गया, यहाँ पे लेट जाइए। तो लेटने के बाद मतलब इधर मुंह करके, मतलब नीचे की तरफ मुंह करके, जो लाइन दिख रहा है डॉट, यहाँ पे मुंह करके लेट जाइए। लेट जाएंगे तो आपका देखिए इधर कौन सा हाथ जाता है दोस्तों, इधर बायां, और नीचे क्या आ जाएगा दायां, या फिर ऐसा बोले ये क्या हो जाएगा राइट और ये क्या हो जाएगा लेफ्ट। कैसे समझ में आया, समझ में आया कैसे बोल रहा हूँ। आप जैसे इधर जाएंगे पश्चिम की ओर, मान लीजिए इधर जाएंगे तो आप क्या करिए, इधर लेट जाइए, इधर लेट जाइए मतलब एक हाथ उधर एक हाथ इधर और एक पैर इधर एक पैर इधर मान लेते हैं। तो ये ऊपर वाला देखिए, आप यदि इधर मुंह करके जा रहे हैं, मतलब इधर साइड मुंह करके जा रहे हैं पश्चिम की तरफ, तो आपका दायां बायां किधर है, राइट हैंड आपका ऊपर जा रहा है और लेफ्ट हैंड नीचे आ रहा है। समझ में आ रहा है। आप मान लीजिए ऊपर की ओर जा रहे हैं तो आप सीधे देखिए यहाँ से यदि जाएंगे ये ऊपर की ओर, तो आपका लेफ्ट और राइट हैंड किधर जा रहा है, इधर क्या जाएगा आपका राइट हैंड, इधर लेफ्ट हैंड। इसी तरह नीचे आएंगे तो नीचे आएंगे तो क्या होगा, देखिए ये नीचे, अब मतलब आपका मुंह क्या है इस साइड, नीचे साइड, ठीक है, नीचे साइड आपका मुंह है। और तो आपका लेफ्ट राइट कैसे डिसाइड करो, ये क्या हो जाएगा आपका लेफ्ट, ये हो जाएगा राइट। तो इस तरह से आपको डिसाइड करना है कि लेफ्ट राइट कैसे। अब इस पॉइंट से देखना है बी बिंदु से वो किस तरफ मुड़ता है, दाईं तरफ। अब दाईं तरफ यदि देखेंगे तो कहाँ आएगा, नीचे साइड, दाईं तरफ मुड़ता है और चलता है उसके बाद 10 मीटर दाईं तरफ की ओर चला, 10 मीटर मतलब इधर दाईं ओर 10 मीटर चला, तो ये हो गया 10 मीटर, ठीक है, ये 10 मीटर हो गया। उसके बाद क्या हुआ, तत्पश्चात वह हर बार, अब यहाँ देखिए यहाँ बोला है हर बार बाईं ओर मुड़ता है, इसके बाद हर बार बाईं ओर मुड़ता है और 5 किलोमीटर, 15 किलोमीटर और 15 किलोमीटर चलता है। मतलब क्या हो रहा है, इसके बाद यहाँ से यहाँ के बाद हो क्या 15, पहले 5 किलोमीटर कहाँ बाईं ओर, हर बार बाईं ओर मुड़ेंगे, तो यहाँ से बायां दायां कैसे डिसाइड करेंगे, यहाँ पे आप आके यहाँ लेट जाइए तो आपका लेफ्ट हैंड किधर जा रहा है, इधर जा रहा है लेफ्ट हैंड, तो क्या बोल रहा है बाईं ओर मुड़ता है, बाईं ओर कितना पाँच के पाँच मीटर, तो ये चला बाईं ओर 5 मीटर, ठीक है। अब फिर यहाँ से फिर बाईं ओर, तो बाईं ओर कहाँ जाएगा, ऊपर, ठीक है, ऊपर कितना पंद्रह, पंद्रह मतलब ये तो 10 है यहाँ तक, देखिए यहाँ तक तो ये 10 है यहाँ तक, और 5 ऊपर और चलेगा, मतलब इस पॉइंट तक ये हो गया 5, मतलब नीचे 10 ऊपर 5, 15 हो गया। फिर यहाँ से कहाँ 15 मीटर, फिर बाईं ओर, यहाँ से बाईं, क्योंकि यहाँ क्या बोला गया है हर बार बाईं ओर, तो हर बार यहाँ से बाईं ओर किधर, इधर है बाईं ओर, तो बाईं ओर कितना 15 मीटर, तो 15 मीटर देखिए ये कितना है 5, बी से इस पॉइंट तक कितना है 5, क्योंकि ये ये 5 दिख रहा है, तो यहाँ से भी 5 है, 15 मीटर मतलब यहाँ तक आएगा, यहाँ तक तो 5 है, यहाँ तक यदि माने ये, ये वाला पॉइंट, तो यहाँ तक 5 और 10 मीटर और आगे, मतलब इस पॉइंट के ये पॉइंट के सीध पे आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा 15 मीटर। समझ में आया? अब क्या बोल रहा है, वह इस समय अपने प्रस्थान के समय से कितनी दूरी पर है, कितनी दूरी यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक की दूरी चाहिए, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना है, देखिए यहाँ तक कितना है, ये यदि देखे तो ये है कितना 10, और यहाँ से ये जो दूरी है ये और ये, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना है, यहाँ जितना है 5, तो यहाँ पे भी 5 होगा, मतलब कितना 5 मीटर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा डी नंबर। उम्मीद करता हूँ दोस्तों समझ में आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दोस्तों कभी भी आपको इस क्वेश्चन में यदि मान लीजिए समझ में नहीं आ रहा है, इस तरह के दो चार क्वेश्चन और लूंगा, तो आप क्या करिए आगे के क्वेश्चन को भी देखिएगा अच्छे से, तब जाके क्या होगा इसमें यदि कुछ डाउट रह गया हो अगले क्वेश्चन में वो दूर हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं सेकेंड क्वेश्चन। अब दूसरी इस क्वेश्चन में देखिए क्या बोल रहा है, रतन 15 किलोमीटर पूर्व की ओर चलता है। तो सबसे पहले पूर्व आपको डिसाइड करना पड़ेगा, तो उसके लिए ऐसे हमने पिछले वीडियो में सीखा है ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ये हमारा पूरब हो गया। तो कोई बिंदु ले लेते हैं ये, तो ये बिंदु से चलना प्रारंभ करता है किस दिशा में, पूरब बिंदु में, पूरब की ओर। तो ये कोई बिंदु है बी, तो इधर चल रहा है, ठीक है, बी बिंदु कितना चला 15 मीटर, ठीक है, 15 मीटर चला। तब वह अपने बाएं घूमकर फिर कितना चला 15 मीटर चलता है। अब यहाँ से दायां बायां डिसाइड करना है किसको ओर घूमता है, बाएं ओर। तो बायां हाथ देखिए इधर से किधर जाएगा, बायां हाथ ऊपर की ओर जाएगा, बायां हाथ तो ऊपर पंद्रह किलो पंद्रह मीटर चलता है, ये हो गया 15 मीटर, ठीक है, ये भी 15 मीटर हो गया, बाईं ओर घूमकर 15 मीटर चलता है। फिर वह अपने दाएं मुड़कर, दाएं मुड़कर कितना, 12 मीटर चलता है। अब यहाँ से कहाँ घूमा, दाएं, दायां किधर जाएगा, आप देखिए इधर मुंह करके खड़े होंगे तो आपका दायां हाथ इधर जाएगा तो और बायां हाथ इधर आएगा, तो आपको दाएं तरफ मुड़ना है और कितना चलना है, 12 मीटर। तो यहाँ से मान लीजिए इस पॉइंट तक ए बी ए सी दे देते हैं, यहाँ पे कोई भी पॉइंट देते हैं डी, तो कितना है यहाँ से यहाँ तक, 12 मीटर। अब क्या बोलता है, फिर वह दाएं मुड़कर 15 मीटर चलता है। अब दाएं मतलब किधर हो जाएगा, यहाँ से दायां मतलब नीचे साइड। देखिए आप इधर यदि देखेंगे तो आपका दायां किधर आएगा, इधर साइड, नीचे साइड, तो नीचे कितना कितना मीटर चलता है, पंद्रह, पंद्रह मीटर। ये आ गया कौन सा पॉइंट, डी ई मान लेते हैं, ई पॉइंट तक आ गया, कितना, पंद्रह मीटर चलने के बाद। अब क्या बोल रहे हैं, वह फिर अपने बाएं मुड़कर दस मीटर चलता है। बायां किधर हो जाएगा दोस्तों, इधर साइड हो जाएगा बायां। बायां यहाँ से देखिए ई से आप यदि देखेंगे नीचे तरफ आपका मुंह होगा तो बायां हाथ किधर जा रहा है, इधर जा रहा है, तो ई से इधर कोई बिंदु एफ है, कितना चला, दस मीटर, तो यहाँ चला दस मीटर। अब बोल रहा है उसके प्रारंभिक बिंदु व वर्तमान स्थिति के बीच सबसे कम दूरी। तो यहाँ देखिए प्रारंभिक बिंदु ये है और अंतिम बिंदु कौन सा है, एफ है, तो इन दोनों के मतलब ए से एफ तक की दूरी, तो ये तो पहले ए से बी तक पंद्रह और बी से ई तक कितना हो जाएगा, सी से डी तक जितनी दूरी होगा बी से भी ई तक उतना ही दूरी होगा, तो ये कितना हो जाएगा बारह, ये कितना दस, बीस, तीस और सात सैंतीस, तो सैंतीस मीटर हो जाएगा। तो आंसर कितना हो जाएगा, डी नंबर इसका आंसर होगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है, देखिए क्या बोल रहा है, लक्ष्मण मेरे घर से पश्चिम की तरफ पंद्रह किलोमीटर गया। अब यहाँ पे भी उत्तर पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण बोला जा रहा है, तो आप क्या करिए, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ये आपको याद हो जाएगा। ये मैं ड्रॉ करके बता रहा हूँ, बट आपको दिमाग में ये डायग्राम बन जाना चाहिए, ठीक है। अब किस तरफ जा रहा है, पश्चिम की तरफ पंद्रह किलोमीटर। मान लीजिए कोई पॉइंट ए है, यहाँ से पश्चिम की ओर मतलब इधर कोई पॉइंट बी है, कितना है, पंद्रह किलोमीटर गया, ठीक है लक्ष्मण। फिर वह बाईं ओर मुड़ मुड़कर बीस किलोमीटर चला। बाईं ओर कहाँ हो जाएगा, नीचे साइड, इधर क्या हो जाएगा बाईं ओर, तो बाईं ओर मुड़कर कितना चला, बीस किलोमीटर। तो बाईं ओर मुड़कर मान लीजिए कोई पॉइंट यहाँ है सी, सी ये कितना चला, बीस, बीस किलोमीटर चलता है। फिर वह पूर्व की ओर मुड़कर कितना, पच्चीस किलोमीटर चलता है। पूर्व किधर है, देखिए पूर्व इधर है, इधर मुड़ता है और कितना चलता है, पच्चीस किलोमीटर। तो पच्चीस किलोमीटर मतलब देखिए यहाँ से यदि ये ये तक देखे यहाँ तक, ये कितना हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह और दस और आगे चलेगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक कितना, पच्चीस किलोमीटर। तो ये टोटल कितना हो गया, पच्चीस किलोमीटर। कहाँ तक चला, डी तक, ठीक है, डी तक चला। अब आगे क्या बोल रहा है, तथा अंत में बाईं ओर मुड़कर, यहाँ से कहाँ मुड़ा, बाईं ओर मुड़कर बीस किलोमीटर चला। बाईं ओर मुड़कर बीस किलोमीटर मतलब ऊपर की ओर बीस किलोमीटर, ये है ई बिंदु, तो ये कितना चला, बीस किलोमीटर चलता है। वह मेरे घर से कितने दूर है, तो मेरा घर मतलब जिसका भी घर था वहां से लक्ष्मण स्टार्ट किया था, तो लक्ष्मण एक किसी का घर था, लक्ष्मण यहाँ से पश्चिम की ओर जा रहा था, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी, ये पूछा है ए से ई तक की दूरी कितना है। तो देखिए ये पूरा बी से ई तक देखें तो कितना है टोटल 25 है, सी डी जितना होगा उतना ही होगा तो 25 हो जाएगा। 25 में से तो यहाँ तक 15 है तो इधर कितना बचा 10, मतलब ए से ई तक की दूरी कितना है 10 किलोमीटर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 10 किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये चौथा क्वेश्चन है, देखिए क्या बोल रहा है, रवि घर से निकलकर 10 किलोमीटर दक्षिण की ओर। अब उत्तर, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण बोला जा रहा है तो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। अब किस दिशा की ओर, दक्षिण की ओर साइकिल से चला, ठीक है, 10 किलोमीटर दक्षिण की ओर साइकिल से चला। मान लीजिए कोई पॉइंट है, रवि का घर कहाँ है, यहाँ है रवि का घर, ये पॉइंट पे, ये से दक्षिण की ओर, दक्षिण की ओर मतलब नीचे की ओर कितना चला 10 किलोमीटर, तो ये चला 10 किलोमीटर, कहाँ पहुंचा, बी पॉइंट पे पहुंच गया। अब आगे क्या बोलता है, फिर वह दाएं मुड़ मुड़ गया और 5 किलोमीटर साइकिल से चला। अब यहाँ से कहाँ मुड़ रहा है, दाएं, दाएं कहाँ होगा, इधर, तो कितना चला, दाएं मुड़कर सी बिंदु तक गया, यहाँ तक कितना है 5 किलोमीटर है, साइकिल से चला। फिर वहां से दाएं मुड़कर 10 किलोमीटर साइकिल से चला। फिर क्या कर रहा है, दाएं मुड़ रहा है, तो दाएं यहाँ से यदि दाएं देखेंगे आप इधर मुंह करके खड़े हो जाइए, आपका दायां और बायां हाथ किधर जा रहा है, तो दायां हाथ ऊपर की ओर जा रहा है, तो ऊपर की ओर कितना जाएगा 10 किलोमीटर। तो ये मान लीजिए सी से डी तक गया 10 किलोमीटर, 10 किलोमीटर साइकिल से चला, दाएं मुड़ा, फिर 10 किलोमीटर साइकिल से चला, उसके अब कहाँ कितना हो गया 10 5 और 10, मतलब ये 10 हो गया, ये 5 हो गया और ये 10 हो गया। उसके बाद इसके बाद वह है बाएं मुड़कर 10 और 10 किलोमीटर साइकिल से चला। अब कहाँ मुड़ रहा है, इस पॉइंट से बाएं, बाएं मतलब इधर हो जाएगा, आप देखिए बायां हाथ इधर जा रहा है, तो बाएं मुड़कर कितना चला 10 किलोमीटर। मान लीजिए कोई बिंदु ये है ई, यहां तक कितना चला 10 किलोमीटर चला। सीधा घर के लिए उसे कितना किलोमीटर साइकिल से चलना होगा। अब घर जाने के लिए देखिए यहाँ है ई बिंदु पर है, और ए बिंदु तक जाने के लिए कितना दूरी तय करना पड़ेगा, ई से ए तक की दूरी, ई से डी तक है 10, और यहाँ देखिए यदि सी से बी कितना है 5, मतलब यहाँ से भी डी से ए भी कितना हो जाएगा 5, मतलब टोटल कितना हो जाएगा 15 किलोमीटर आंसर होगा। तो यहाँ कितना हो जाएगा 15 किलोमीटर, बी नंबर इसका आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब जैसे पांचवा क्वेश्चन है, इसमें क्या पूछा है देखिए, एक व्यक्ति एक केंद्र बिंदु ओ से 3 किलोमीटर दक्षिण की ओर चलता है। अब देखिए ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ वही हो गया, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। अब कोई भी पॉइंट है, मान लीजिए ओ, ओ पॉइंट से दक्षिण की ओर, दक्षिण की ओर मतलब नीचे की ओर, दक्षिण की ओर 3 किलोमीटर चला, ठीक है, 3 किलोमीटर दक्षिण की ओर चलता है। तब वह दाहिने, आप किधर मुड़ रहा है, दाहिने मुड़कर 12 किलोमीटर चला। दाहिना मतलब किधर हो जाएगा, इस पॉइंट में बी, बी बिंदु से आपको कहाँ मुड़ना है, दाहिने पॉइंट पर, दाहिनी ओर मुड़ना है। तो दाहिना ओर किधर हो जाएगा, इधर साइड हो जाएगा दाहिना, इधर आप देखिए आप नीचे तरफ मुँह करके है, आपका दायां हाथ किधर जा रहा है इधर और बायां हाथ इधर जाएगा, तो दाहिनी तरफ कितना 12 किलोमीटर, मान लीजिए ये हो गया 12 किलोमीटर सी बिंदु पर पहुंचता है, कोई बिंदु सी है। उसके बाद आगे करता है, फिर वह बाएं मुड़कर 2 किलोमीटर चला। अब बायां किधर हो जाएगा, यहाँ से इधर देखिए बायां मतलब नीचे आ जाएगा, नीचे कितना चला 2 किलोमीटर, 2 किलोमीटर चलकर रुक जाता है। तो वह बिंदु ओ से कितनी दूरी पर है। अब देखिए ओ से यहां तक का पूछा है, अब समझिएगा यहाँ पे कहां से कहां तक पूछा है, ओ से मतलब इस बिंदु से इस बिंदु तक की दूरी पूछा है कि ये क्या होगा, तो निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे देखिए, अब हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय। देखिए यहाँ से यदि देखें इधर नीचे आए और यहाँ से इस बिंदु को मिला दे तो ये हमारा एक त्रिभुज बन गया। पाइथागोरस प्रमेय आप लगा सकते हैं, ओ और इसको मान लीजिए सी था, इसको डी दे देते हैं, इसको ई देते हैं, ओ डी त्रिभुज ओ डी ई। इसमें क्या करिए आप पाइथागोरस प्रमेय लगा दीजिए। पाइथागोरस प्रमेय कैसे लगाएंगे देखिए, ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा कर्ण हो गया, ये हमारा क्या हो गया लंब, और ये क्या हो जाएगा डी ई आधार, ठीक है। अब डी ई का दूरी कितना हो जाएगा ये 12, क्योंकि सी बी की जितनी दूरी होगी डी ई भी उतना ही दूरी होगा। अब यहाँ से बी ई की दूरी कितना होगा सी डी के बराबर, तो ये भी कितना हो जाएगा 2, मतलब ये हमारा कितना हो गया 5 और नीचे कितना हो गया 12 हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे ओ डी ई में पाइथागोरस प्रमेय लगा दीजिए, तो कर्ण का स्क्वायर मतलब ओ डी, ओ डी का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर, लंब कौन सा हो जाएगा ये ओ ई, ओ ई का स्क्वायर प्लस आधार क्या हो जाएगा डी ई का स्क्वायर, डी ई का स्क्वायर। तो ओ डी बराबर, ओ डी बराबर under root of O E, O E कितना है हमारा, ओ ई पाँच है, पाँच का स्क्वायर प्लस डी ई कितना है बारह का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा रूट ऑफ पाँच एम पच्चीस प्लस बारह बारह एक सौ चौवालीस, तो टोटल कितना हो गया पाँच चार नौ और चार दो छः, छः और वन, तो रूट ऑफ एक वन सिक्सटी नाइन ये किसका स्क्वायर होता है, इसका वर्गमूल निकालेंगे तो तेरह आ जाएगा, तो तेरह किलोमीटर इसका आंसर है, ए नंबर इसका आंसर होगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों समझ में आ गया होगा। इसी टाइप के क्वेश्चन कुछ और करेंगे, उससे आपका डाउट और क्लियर हो जाएगा। चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब दोस्तों ये छठा क्वेश्चन है, देखिए क्या बोल रहा है। एक व्यक्ति 10 मीटर सामने की ओर चलकर चार चालीस मीटर दाहिने की ओर मुड़ता है। अब किसी भी साइड आप चला सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे मतलब किसी दिशा की बात नहीं किया। तो मान लीजिए कोई व्यक्ति यहाँ है, ए बिंदु पर है। उसके बाद देखिए क्या बोला गया है, ए बिंदु से मतलब एक व्यक्ति 10 मीटर सामने की ओर चलता है, तो 10 मीटर हम मान लेते हैं सामने 10 मीटर चलता है, तो यहाँ से यहाँ तक बी बिंदु है, बी बिंदु तक कितना चला, 10 मीटर चला। उसके बाद क्या बोलता है, और चलकर 40 मीटर दाहिनी ओर मतलब दाईं ओर मुड़ता है। अब यहाँ से दाईं ओर देखेंगे यदि बी बिंदु से आप इधर मुंह है, इधर साइड मुंह है, तो दायां बायां कैसे डिसाइड करेंगे, वैसे ही करना है। आपका दायां हाथ कहाँ जा रहा है, दायां हाथ नीचे जा रहा है और बायां हाथ ऊपर जा रहा है, तो दाएं साइड मुड़ना है मतलब नीचे की ओर मुड़ना है। तो यहाँ से नीचे मुड़कर कितना चल रहा है, 40 मीटर। तो यहाँ से मान लीजिए इस बिंदु सी है, तो सी तक कितना है, 40 मीटर चला।
तत्पश्चात वह हर बार, मतलब यहाँ पे अब हर बार क्या होगा, बाईं ओर मुड़ना है, बाईं ओर मुड़कर 5 किलोमीटर, 10 किलोमीटर, 20 किलोमीटर चलता है। अब सी से आपको हम किधर मुड़ना है, बाईं ओर मुड़ना है, तो बाईं ओर पहले कितना चलेगा, 5 मीटर, तो ये 5 मीटर चला, कहाँ तक पहुंचा, डी तक पहुंचा। फिर यहाँ से बाईं ओर मुड़ेगा और कितना चलेगा, 10 मीटर, तो बाईं ओर 10 मीटर मतलब 10 मीटर मतलब ये यहाँ से मान लीजिए यहाँ चला, ये कितना है ई, तो ई बिंदु तक कितना चला, 10 मीटर। फिर इस बिंदु से कहाँ किधर मुड़ेगा, 20 मीटर, 20 मीटर किधर, बाईं ओर, तो बाईं ओर 20 मीटर मतलब इधर साइड, तो ये 5 था और 15 इधर और आगे आएगा, मतलब यहाँ कहीं आएगा। ये यहाँ से यहाँ तक कितना, 5, तो एक ई इधर मान लेते हैं एफ, तो एफ तक कितना चला ये 20 मीटर, तो ये 20 हो गया, टोटल 20। टोटल 20 का मतलब क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक कितना है 5, और यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा 15, ठीक है, ये हो गया। अब आगे क्या बोलता है, बताइए वह शुरू के बिंदु से कितने दूर है। शुरू का बिंदु कौन सा है, ये है, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी पूछा है, तो इसको हम अलग कलर ले लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक की दूरी पूछा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से लंब डाल दीजिए, इसको लंब डाल दिया ये। अब ए एफ और इसको जी नाम देते हैं, ठीक है, जी। अब ये जी तक की दूरी आपको चाहिए तो वो कैसे निकालेंगे ये आपको पता होना चाहिए। देखिए ए से बी तक कितना है 10, तो मतलब यहाँ से ये जो पॉइंट है और इस पॉइंट तक की दूरी ये भी कितना हो जाएगा 10। ये जब 10 है तो ये कितना हो रहा था, यहाँ से यहाँ तक एफ तक वो कितना था 15, तो यहाँ से यहाँ तक 10 है तो ये कितना हो जाएगा 5, 10 5 15 और 5 20 हो गया। अब यहाँ देखिए हमारा फिर से वही पाइथागोरस प्रमेय लगा देना है, तो हमें क्या चाहिए ए एफ, तो ए एफ बराबर रूट ऑफ किसका स्क्वायर, लंब है, लंब कितना हो जाएगा दोस्तों, लंब देखिए ये पूरा कितना है 40 का, 40 और ए यहाँ से बी से सी तक 40 है, और ये जो बिंदु है ई और डी ये कितना है 10 है, मतलब ये भी 10 होगा, यहाँ से यहाँ तक इस पॉइंट तक ये कितना हो गया 10, बचा कितना 30, तो ये हो गया 30, बी से इस बिंदु तक 30 हो गया, तो यहाँ से बी से इस बिंदु तक जितना होगा ए से इस बिंदु जी तक भी उतना ही होगा, मतलब ये भी कितना हो जाएगा 30। तो यहाँ कितना हो जाएगा ये हमारा 5 का स्क्वायर प्लस 30 का स्क्वायर, तो रूट ऑफ ये कितना हो जाएगा 25 प्लस 900, तो आंसर कितना हो जाएगा 925, रूट ऑफ 925। तो हमारा आंसर क्या होगा रूट ऑफ 925, ए नंबर। उम्मीद करता हूँ दोस्तों समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अभी सातवां क्वेश्चन है, देखिए क्या बोल रहा है। एक आदमी अपने कार्यालय से 3 किलोमीटर पूर्व चलता है, मतलब 3 किलोमीटर पूर्व की ओर। अब हमने देख लिया अभी तक तो ईस्ट वेस्ट अच्छे से याद हो गया होगा, आप, आपको ड्रॉ नहीं करना है, आपको डायरेक्टली करना है। जैसे इस पॉइंट में मान लीजिए ऑफिस है, ए बिंदु पर ऑफिस है, आदमी ए बिंदु से कितना पूर्व की ओर, तो पूर्व इधर होगा, पूर्व की ओर कितना चला, बी बिंदु तक चला 3 किलोमीटर। फिर वह बाईं ओर मुड़ता है, अब बाईं ओर मतलब ऊपर की ओर, बाईं ओर मुड़कर तीन किलोमीटर चला, मतलब बाईं ओर मुड़कर मान लीजिए यहाँ तक कोई बिंदु है सी, सी तक कितना है, तीन किलोमीटर चला। वह फिर बाईं ओर मुड़ता है। अब सी से बाईं ओर मुड़ेगा, मतलब सी से बाईं ओर मतलब किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, इधर साइड बाईं ओर, सी से बाईं ओर मुड़ता है और पाँच किलोमीटर चलता है। तो पाँच किलोमीटर यहाँ से पाँच किलोमीटर चला दीजिए, तो ये हो गया पाँच किलोमीटर डी बिंदु तक, ठीक है। आगे क्या बोलता है, वह शुरुआती बिंदु से कितनी दूर दूरी पर है। अब शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर है वो निकालना है, मतलब हमें ये दूरी चाहिए, ए से डी तक चाहिए। तो ए से डी तक करने के लिए हम क्या करेंगे, ए से इसके ऊपर एक लंब डाल देंगे, सी सी डी के ऊपर एक लंब डाला, तो ये कोई बिंदु मिला हमें, मान लीजिए ये कोई ओ बिंदु है और ये क्या है, ए ओ डी। अब त्रिभुज ए ओ डी में आप क्या करिए, पाइथागोरस प्रमेय लगा दीजिए। तो पाइथागोरस प्रमेय लगाने के लिए हमें क्या चाहिए, ये जो डिस्टेंस है लंब और आधार वो भी चाहिए होगा। तो ये लंब कितना हो जाएगा, देखिए बी सी का दूरी कितना है तीन, तो ए और ओ का दूरी भी कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो ये कितना हो गया, तीन किलोमीटर। अब हमें कितना चाहिए, डी और ओ का भी दूरी चाहिए। तो डी और ओ का दूरी कैसे निकालेंगे, ये सी से डी तक टोटल कितना है, पाँच, पाँच किलोमीटर, और उसमें से हमें पता है यहाँ से यहाँ तक ए से बी तक की दूरी कितना है, तीन, मतलब ओ से सी तक की दूरी भी तीन होगा। तो इधर कितना बचा, दो, तीन दो पाँच हो गया, मतलब डी और ओ कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो अब हमें क्या चाहिए, ए डी, तो ए डी कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर, लंब का स्क्वायर, इसमें से किसी को भी लंब मान लीजिए, किसी को भी आधार मान लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो तीन का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा, root of nine plus four, तो कितना हो जाएगा, दस तीन तेरह, रूट ऑफ तेरह किलोमीटर। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, डी नंबर इसका आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब दोस्तों ये आठवां क्वेश्चन है, देखिए क्या बोल रहा है, एक आदमी पूर्व की ओर एक किलोमीटर चला। अब देखिए यहाँ पे एक आदमी है, ए बिंदु पर है, यहाँ से पूर्व की ओर कितना चला, एक किलोमीटर चला, बी बिंदु पर पहुंच गया, एक किलोमीटर चला, बी बिंदु पर पहुंच गया, और फिर वह दक्षिण की ओर मुड़ता है। तो दक्षिण मतलब अब दक्षिण दिशा की बात कर रहे हैं, तो दिशा मतलब नीचे हो जाएगा, दक्षिण की ओर मुड़कर पाँच किलोमीटर चलता है, मतलब यहाँ से मान लीजिए सी बिंदु पर आ गया पाँच किलोमीटर चल के। वह पुनः पूर्व की ओर, अब पूर्व की ओर मुड़ रहा है, तो ये पूर्व की ओर मुड़ के कितना, दो किलोमीटर, तो ये कोई बिंदु डी आया, डी कितना है, दो किलोमीटर चला चलता है। इसके बाद वह उत्तर की ओर मुड़कर नौ किलोमीटर चलता है। अब और आसान बना दिया, उत्तर मतलब ऊपर की ओर, ऊपर मुड़कर कितना चलता है वो, नौ किलोमीटर। ये देखिए ये पूरा कितना था, बी से सी तक पाँच किलोमीटर है, मतलब चार किलोमीटर उससे भी आगे जाएगा, तो नौ किलोमीटर इधर कहीं डी के बाद यहाँ मान लीजिए ई पॉइंट है, तो ये नौ किलोमीटर हो गया, ये नौ किलोमीटर चलता है। बताइए वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितने दूर है। अब प्रारंभिक बिंदु से दूर कितना है वो बताना है, मतलब इस पॉइंट से ए से ई तक की दूरी आपको बताना है कितना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से बी बिंदु से डी ई पर एक लंब डालेंगे, यहाँ से इसको मिला दिया तो ये कितना हो गया हमारा, इस पॉइंट को हम दे देते ओ, तो क्या हो जाएगा ए ओ ई, ए ओ ई त्रिभुज, ए ओ ई में आप क्या करिए पाइथागोरस प्रमेय लगा दीजिए। उसके लिए आपको ओ ई की दूरी चाहिए और बी ओ भी चाहिए होगा। तो बी ओ कितना है, देखिए नीचे कितना है, सी डी बराबर बी ओ होगा, तो ये कितना हो जाएगा दो, मतलब टोटल ए से ओ तक की दूरी ये कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा। ए ओ यहाँ से यहाँ तक की दूरी, और ओ ई की दूरी कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ से यहाँ तक कितना था पाँच, मतलब बी से सी तक पाँच, तो ओ से डी तक भी कितना हो जाएगा पाँच, और टोटल कितना था नौ, ये हमारा नौ था ना ई से डी तक, तो नौ में से पाँच गया तो चार बचा, मतलब ऊपर कितना हो जाएगा चार। मतलब यदि हम कर्ण देखें, कर्ण का स्क्वायर बराबर मतलब ए ई का, ई का स्क्वायर मतलब ए ई बराबर, ए ई बराबर क्या हो जाएगा अंडर रूट ऑफ तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा हमारा तीन तिया नौ प्लस सोलह, तो नौ प्लस सोलह कितना हो जाएगा पच्चीस का स्क्वायर, पच्चीस रूट ऑफ पच्चीस, तो इसका अंडर रूट हटाएंगे तो कितना आ जाएगा, वर्गमूल निकालेंगे पाँच आ जाएगा, मतलब पाँच किलोमीटर। आंसर कितना हो जाएगा पाँच किलोमीटर। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे करते हैं। तो दोस्तों आज हमने देखा इसमें कैसे, जैसे दिशा भी दिया रह सकता है या फिर दाएं बाएं भी दिया रख सकता है कि किसी भी ओर जा रहा है वहां से दाएं बाएं मुड़ रहा है, और दिशा भी दिया रख सकता है कि पूर्व से पूर्व की ओर मुड़ता है दक्षिण की ओर। तो ये एक पूरा कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। तो दोस्तों ये वीडियो यदि पसंद आया हो तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और चैनल में यदि पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक आप स्वस्थ रहे, मस्त रहे। Jai Hind, जय भारत।